सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से नमस्कार दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं टाइप ऑफ एटिट्यूडनल स्केल के बारे में दोस्तो इस में से वैसे तो बहुत ज्यादा कोशन नहीं आए हैं लेकिन अब नए सलेवस के अनुसार इस में से कोशन आने स्टार्ट हो गई हैं तो इस टोपिको करना हमाली बह पेड़ कोर से जरूर जोइन कीजी इसमें आपको क्या देने वाले हैं नमबर एक 2022 के new updated inorts देंगे नमबर दो 2012 से लेके 2020 सभी सित्ट के कोशन पर हिंद-इंग्लिस में देंगे नमबर सीफ में दोस्तों हम आपको 2012 से लेके 2020 सभी सित्ट के एड़ फ्री वीडियोस देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको पेड़ कोर्ष में बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको मैथ और टिया के सभी कोशन का सुल्यूशन प्रोवाइड करवाएंगे और इसके साथ दोस्तों हम आपको यह विताएंगे कि ऐसे कौन से कोशन है ज औरनल स्केल, इंटरवल स्केल, रेसो स्केल उसके बारे में भी हमने वीडियो बना रखी है वो आप वीडियो देख सकते हैं उसमें से भी कोशन आते हैं वो स्केल अलग है और यह स्केल अलग है लेकिन कही ना कहीं यह एक दूसरे से मिलते हुए है तो इन सभी के बारे में हम आज बात करेंगे यह देखे सबसे नमबर एक पर आता है दोस्तों हमारे पास thrust on scale आता है thrust on scale क्या होता है इसके बारे में हम देखते है thrust on scale are also called equal appearing interval scale यह देखे दोस्तों यह चीज़ हमें याद रखना बहुत ज़्यादा जुरूर है यहीं पर क्योंकि इसमें से question पहले आज का UGC net के अंदर thrust on scale को और किस नाम से पुकारा जाता है तो इसको दोस्तों equal appearing interval scale के नाम से भी पुकारा जाता है और इसके अंदर दोस्तों it is used to track behavior attitude और feeling toward a subject यानि कि किसी भी subject के प्रती किसी व्यक्ति कि क्या feeling है क्या behave है और क्या attitude है उसका subject से related उसको measure करने के लिए हम इस scale का use करते हैं this scale consists of statement about a particular issue or topic where each statement has a numerical value यानि कि किसी subject के प्रती statement होती है और हर statement का अपना एक numerical value होती है जैसे कि हम बात करके चले यहाँ पर मैं आपको एक example दिखा रहा हूँ कि जैसे मान के चले कोई बच्चा है वो कहता कि science मेरे को पसंद है वो science कितनी पसंद है एक से लेके 5 तक हमें उसको number दे दिए strongly agree, agree, natural और strongly disagree इस तरह से हम वहाँ पर number दे देते यहाँ पर statement होते है, statement के साथ साथ हमारे यहाँ पर number होते हैं लेकिन यहाँ पर अगर हम पिछले measurement skill की बात करें nominal skill की बात करें तो दोस्तों उसके अंदर nominal skill के अंदर statement का number नहीं होता था तो यह चीज़ आप ध्यान रखना इस चीज़ के अंदर थ्रश्टों skill के अंदर हम statement का number देते है, numerical value देते हैं हर statement की अगर कोई ऐस सवीकार कर रहा किसी चीज़ को तो उसका हमें number देना पड़ेगा वहाँ पर और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर respondent attitude toward the topic as favorable और unfavorable यहने कि कितना वो like करता है, कितना unlike करता है, हर चीज़ का वहाँ पर numerical value आपको दिख जाएगी और आगे हम यहाँ पर दोस्तों आप हिंदी में भी देख सकते हैं और यहाँ पर हमने English में भी दिया हुआ है और देखें दोस्तों यह जो scale है, scale को आप English में याद रखने की कोशिस करना क्यूंकि हिंदी में इनके words सकाफी confusing करने वाले हैं हिंदी में आप बहुत ज्यादा confused हो सकते हैं, तो आप सभी से request है कि आप इनको English में याद रखने की कोशिस करना आगे हम बात करते हैं, गुटमें स्केलिंग के बारे हम बात करते हैं, गुटमें स्केलिंग is also called scaleogram analysis, तो इसको scaleogram analysis के नाम से पुकारते हैं, यह चीज़ आप याद रखना, इसमें से question आज सकता है इसके इंदर क्या होता है दोस्तों, इस विचार पर अधारित है कि वस्तु को निरंतरता के साथ इस तरह से व्यवस्थित किया जाता है कि एक व्यक्ति जो किसी एक वस्तु से सहमत है, वह दूसरी वस्तु को भी सविकार करेगा, देखिए इसको मैं आपको बहुत ही असान से भी अपने आप एगरी होगा और इसका एक बहुत ही अच्छा एग्जामपल लेके चलता हूँ आपको जिससे आपको ये बहुत ही अच्छे से समझ में आजेगा देखें नमबर एक पर हम लेके चलते हैं एक्जामपल के तुरुपे टीवी पर असलील प्रोग्राम समाज क को अपने स्टेशन पर असलील कारेकरम के अनुमति नहीं देनी चाहिए ये बात भी वो सविकार कर रहा है तो दोस्तों जो व्यक्ति ये तीन बात सविकार करेगा वो ओटोमेटिकली जो स्टेटमेंट नमबर फोर है वो भी सविकार करेगा सरकार को टीवी से असलील प्रो और को भी सविकार करेगा तो इस स्केल के अंदर गुटमेंट स्केल के अंदर इस तरह से बिजाइन किया जाता है ये इस तरह की होती है कि पीछे की अगर कोई व्यक्ति स्टेटमेंट सेलेक्ट करता तो वो आगे की भी सेलेक्ट करेगा तो इसके अंदर ये होता है दोस्त और आगे हम बात करते हैं दोस्तों like it skill के बारे में बात करते हैं देखे इट आलसो काल्ड़ the submitted rating skill दोस्तों देखे हर skill हम पढ़ते वह आ रहे हैं और हर skill का एक अलग नाम से भी पुकारा जा रहा है ये सभी आपको पता होना जुरूरी है क्योंकि UGC net के अंदर ऐसा ही question आ चुका है कि इस skill को दूसरे किस नाम से पुकारा जाता है यह चीज हमें पता होना चाहिए और इसके अंदर दोस्तों इसके अंदर क्या है कि इसे submitted rating skill भी कहा जाता है किसी वीचसे के संबन्द में कई कतन विक्षित किये जाते हैं उत्तर दाता द्रडदता से सहमत हो सकता है या फिर एस सहमत हो सकता है या फिर टथास्त हो सकता है यानि कि natural वो हो सकता है यह same same कुछ-कुछ मिलता जुलता है यह दोस्तों इसके बारे में इन्होंने यह स्केल दिया हुआ है इसके सामने यहां पे स्कोर भी निखा हुआ है तो आप यहां पे एक्जाम्पल देख सकते हैं दोस्तों और देखें वैसे मैं आपको पहले वी बता चुका हूँ कि इसमें से बहुत ज्यादा कोश्चन नहीं आये हैं दोस्तों तो आप इनके बारे में बेसिक समझ रख लेना इनहीं में से कोश्चन आ जाएगा आगे हम बात करते हैं दोस्तों हमारे पास है इसके नदर क्या होता है कि किसी भी चीज को किसी नाम को किसी कॉंसेप्ट को टोप लेवल पर रख दिया जाता है यहां पर का है ना कि bipolar attitude यहां पर दो attitude रखे जाते हैं यानि कि दो चीजे रखी जाते हैं सहमत या ऐसहमत कहे सकते हैं यहां पर हम आपको एक example दिखाते हूं जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और उनके उन दोनों के बीच में 7 point होते हैं 7 point के उनसार जो उत्र दाता है वो अपने उनसार उनको सेलेक्ट कर सकता है यहां पर देखी sample form for applying the semantic differentiated technique यहां पर दिया हूँ है time magazine time magazine जो है biased है unbiased है वो हमें बताना है कि time magazine के अंदर जो content आते हैं वो सही आते हैं या फिर biased आते हैं वो किस तरह के होते तो हम यहां पर अपनी समझ के उनसार अपनी अच्छा के उनसार उसका answer दे सकते हैं यहां पर जैसे यह लिखावा कि trust worthy time magazine जो है trust worthy है या नहीं untrust worthy यहां पर 1,2,3,4,5,6,7 यहां पर point दीवें अगर हमें लगता है कि हम 7 में से इसको चार नमर देना चाहेंगे तो चार पर इस पर टिकट कर सकते हैं और यहां पर एक चीज़ याद रखना दोस्तों आई polar attitude का यूज होता है यह पहले exam के अंदर पूछा जा चुका है तो यह चीज़ आप ध्यान रखना और इसके अंदर दोस्तों multi variant factor analysis का यूज होता है आप इसको भी देख लेना दोस्तों यहां पर हमने Hindi English दोनों यहां पर दे रखा है आप असानी से इनको पढ़ सकते हैं और वैसे इसके अंदर बहुत ज्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बहुत ज्यादा इसमें से question आज तक नहीं आए लेकिन आपको basic समझ होना जरूरी है और इस से related दोस्तों जो भी question आज के आज तक वो हम live mock test में आपको करवाएंगे तो आप live mock test जरूर देना ताकि आपको समझ में आसके कि इन में से किस तरह से question आते हैं exam के अंदर थैंक यू दोस्तों अगर आपको net और ज्यार्फ चाहिए तो हमारा paid course से जरूर जोइन किजी इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं नमर एक 2022 के new updated notes देंगे नमर दो 2012 से लेके 2020 तक सभी shift के question paper हिंद इंगलिस में देंगे type of company question से जो भी question आचके वो अलग है यानि कि सब topic wise question भी आपको मिलने वाले है नमर पांच के दोस्तों हम आपको old 10 unit की ad free videos देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको paid course में बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको math रोटी आए कि सभी question का solution प्रोवाइड करवाएंगे और इसके साथ दोस्तों हम आपको यह विताएंगे कि ऐसे कौन से question है जो बार बार exam के इंदर repeat होते हैं तो दोस्तों देव किस्वाब की अभी जोइन कीजिए हमारा paid course क्योंकि निमीजीनेट है तो ज्यारब है